आईएएस ए के शर्मा आज बीजेपी ज्वाइन करेंगे और ए के शर्मा गुजरात कैडर के आईएएस अधिकारी थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी माने जाते हैं के शर्मा और आज एमएलसी चुनाव के लिए घोषित होंगे प्रत्याशी। पार्टी कार्यालय पर प्रदेश अध्यक्ष कराएंगे शामिल और आज 11 बजे बीजेपी ज्वाइन करेंगे अरविंद शर्मा। तो आपको बता दें आज 11 बजे ज्वाइन करेंगे बीजेपी। एक बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे हैं, लखनऊ से एक बड़ी खबर है जहां पर पूर्व आईएएस ए के शर्मा आज बीजेपी ज्वाइन करेंगे। ए के शर्मा गुजरात कैडर के आईएएस हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के करीबी माना जाते हैं और आज एमएलसी चुनाव के लिए घोषित किए जा सकते हैं। अभिषेक पांडे हमारे साथ, हमारे संवाददाता इसी खबर पर जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। अभिषेक, और क्या कुछ अपडेट आपको मिल पा रही है, कितनी देर में ये बैठक शुरू होने वाली है और कितनी देर में बीजेपी ज्वाइन करेंगे ये?
देखिए 12 बजे का वक्त रखा गया है जब 88 बैच के रिटायर्ड आईएएस अधिकारी ए के शर्मा आज भाजपा दफ्तर में औपचारिक रूप से भाजपा की सदस्यता ले लेंगे। और ये भी एक कहा जा रहा है कि एक बीजेपी का एक बड़ा प्लान है उनको लेकर के, और इसीलिए दो साल रिटायरमेंट से दो साल पहले ही उन्होंने वीआरएस लिया और अब आज ही वो बीजेपी ज्वाइन कर रहे हैं।
हम्म।
कुछ बड़े प्लान के साथ उनको UTTAR PRADESH लाया जा रहा है, इस बात के भी कयास लगाए जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरीके से वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के क्लोज एसोसिएट के रूप में 2001 से लेकर के 2020 तक उन्होंने काम किया है, तो जाहिर तौर पर ये ये समझा जा रहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का UTTAR PRADESH को लेकर के फोकस कुछ और है, विजन कुछ और, और इसीलिए चुनाव जबकि एक साल UTTAR PRADESH में 2022 का बचा है कहा जा सकता है, तो ऐसे में आ, अपने बेहद करीबी एसोसिएट ब्यूरोक्रेट को UTTAR PRADESH ला करके वो स्थापित करना चाहते हैं, बैठाना चाहते हैं किसी की पोस्ट पर, और इसीलिए वो बीजेपी आज ज्वाइन कर रहे हैं।
जी। हम्म। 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 हम्म।
आ, इस बात के संकेत लगाए जा रहे हैं कि सरकार में उनकी बेहद अच्छी दखल होगी, बहुत अच्छा पकड़ होगा और शायद इसके लिए उनको कोई पोर्टफोलियो भी दिया जा सकता है।
बिल्कुल। अभिषेक, आपको क्या लगता है कौन सी ऐसी की पोस्ट हो सकती है जिसकी जिम्मेदारी पूर्व आईएएस शर्मा को दी जा सकती है?
देखिए, फिलहाल मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ही हैं और वो उस पर शायद बने ही रहेंगे हमेशा, क्योंकि इसको लेकर के कोई संशय नहीं है।
हम्म।
लेकिन उसके बाद जो की पोस्ट है डिप्टी सीएम की, इस बात के संकेत ऐसे मिल रहे हैं कि उनको जिम्मेवारी दी जा सकती है।
हम्म।
इसके अलावा <coughs> अगर सरकार में वो शामिल नहीं होते हैं तो भाजपा संगठन में उनको एक अहम जिम्मेवारी दी जाएगी।
हाँ। हम्म।
एमएलसी की जो बारह सीटें खाली हो रही है, सबसे पहले उनका इंडक्शन कराया जाएगा उसमें, यानी विधान परिषद उनको भेजा जाएगा और उसके बाद बीजेपी के स्ट्रक्चर को, यानी सरकार के स्ट्रक्चर को, इन दोनों चीजों में उनकी एक अहम जिम्मेवारी होगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ये भी अगला स्टेप है, आज पहला कदम है कि वीआरएस लेने के बाद ठीक एक दिन के अंतराल पर वो लखनऊ में मौजूद रहेंगे और आज वो बीजेपी की सदस्यता लेंगे।
बिल्कुल। अभिषेक, आपसे जानना चाहेंगे शर्मा को लेकर के क्या अभी तक कोई आधिकारिक बयान बीजेपी की तरफ से आया है, क्या कोई ऐलान अभी तक किया गया है?
देखिए, फिलहाल पार्टी की तरफ से कोई खबर नहीं दी गई है।
हम्म।
ये सिर्फ कहा गया है कि कुछ खास प्रभावशाली लोगों की आज भाजपा में एंट्री होने जा रही है, उनको भाजपा की सदस्यता दिलाई जाएगी।
हम्म।
लेकिन ये बात सही है कि 88 बैच के आईएएस अधिकारी ए के शर्मा उन चुनिंदा लोगों में से हैं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बेहद करीब रहे हैं, आज से नहीं पिछले 18 सालों से।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऐसे में बहुत साधारण तरीके से, बहुत शांत तरीके से, बहुत साधारण माहौल में उनकी भाजपा में ज्वाइनिंग कराई जा रही है।
जी।
इसको साधारण कहा जा सकता है, लेकिन ये असाधारण कदम इस, इस, इसको कहा जाएगा, क्योंकि जिस तरीके से वो दो साल पहले ही उन्होंने प्रीमेच्योर रिटायरमेंट लिया है और उसके बाद बीजेपी में आ रहे हैं, तो जाहिर तौर पर कुछ बड़े।
बिल्कुल। बिल्कुल। चलिए, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अभिषेक। और वहीं किसान नेता राकेश टिकैत का एक बड़ा बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि सरकार से कल होने वाली बातचीत भी बेनतीजा।